नमस्कार, आप लोग के सामने वैद्युत धारिता चैप्टर के कक्षा 12 भौतिक विज्ञान के वैद्युत धारिता चैप्टर के कुछ न्यूमेरिकल मैं लिखा हूँ यहाँ पे, जो कि बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितने प्रश्न मैं लिखा हूँ ये मैं शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे लिखा हूँ और मैं आपको समझाऊंगा कि ये क्वेश्चन कैसे पूछा जा रहा है। ये पूछे गए प्रश्न है, ठीक है ना। जैसे कि आप लोग थंबनेल पे देख चुके होंगे कि जो हमारा 2020 का सेट है उसी सेट के क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 2020 के कुछ क्वेश्चन है, उसके बाद 19 के हैं, उसके बाद आपके 2022 के भी इसमें क्वेश्चन है, तो वैद्युत धारिता चैप्टर के हैं, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिएगा। चांस है, हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चन रिवीजन हो जाए, या हो सकता है कि इसी पे फिर से क्वेश्चन या ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जा सके, ठीक है ना। तो स्वागत है आप लोग के अपने channel study with Rakesh sir में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, इस क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन कह क्या रहा है। क्योंकि यहाँ पे जगह थोड़ा सा कम है इसलिए मैं इसको संक्षिप्त रूप में लिखा हूँ। यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है। कह रहा है कि एक चालक है जिसकी त्रिज्या दिया है एक सेंटीमीटर और कह रहा है उसे यदि एक कूलम का आवेश दिया जाए तो उसके सिरों पर कितना विभवांतर उत्पन्न होगा, यानी भी का मान आपसे पूछ रहा है। एक चालक है जिसको एक कूलम का आवेश दिया जाता है जिसकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर है, तो उसके सिरों पर विभवांतर यानी विभव का मान हमको बताना है कि विभव का मान कितना होगा। देखिए तो सबसे पहले ध्यान दीजिए कि हमको क्या क्या दिया है यहाँ पे। तो क्यू का मान दिया है एक कूलम, क्यू का मान एक कूलम, आर का मान दिया है एक सेंटीमीटर। यदि आप इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आप लोग को मालूम है कि सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 100 से भाग देते हैं, तो 100 से इसको यदि भाग करते हैं तो एक बटा में हो जाएगा 100। अब इसको ऊपर लेकर जाएंगे तो ये हो जाएगा दस ही हाथ माइनस का दो मीटर, ठीक है ना। तो क्यू का मान दे दिया, आर का मान दे दिया और हमसे पूछ रहा भी यानी विभव का मान बताओ उस पर कितना विभव उत्पन्न होगा। तो एक बात बताइए, हमको वो सूत्र खोजना है जिससे क्यू और आर का मान दिया हो और विभव हम निकाल सकें। तो आप लोग को वैद्युत धारिता और वैद्युत विभव वाले चैप्टर में एक हेडिंग पढ़ाया गया होगा, बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव। तो सूत्र क्या होता है, वो होता है आपका one by four pi epsilon naught K, और ये होता है क्यू बाई आर. यह होता है आपका सूत्र बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव का, ठीक है ना। यहाँ देखिए आप, ये पूरा का पूरा कांस्टेंट होता है, नियतांक होता है, जिसका मान नौ गुणे दस घात नौ होता है। क्यू का मान हमको दिया है एक कूलम, आर का मान हम निकाल चुके हैं यहाँ से। अब इसको हल कर दीजिए तो भी बराबर हो जाएगा, इसका मान होता है पूरा नौ गुणे दस घात नौ, यहाँ पर के का मान एक रखा जाता है, उस स्थिति में इसका मान नौ गुणे दस घात नौ होता है। क्यू का मान दिया है एक और आर का मान दिया है दस घात माइनस का दो। अब इसको हल करेंगे तो जब ये दस घात माइनस दो ऊपर जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा आपका नौ गुणे दस घात नौ गुणे दस घात प्लस का दो, हमारा उत्तर आ जाएगा नौ गुणे दस घात ग्यारह वोल्ट।
बहुत आसान सवाल है और सोच लीजिए ऐसे ही क्वेश्चन आपका स्कोर करते हैं, ठीक है ना। आसान आसान सवाल ही लड़के मिस्टेक कर देते हैं, तो बहुत सिंपल है, आपको बस दिमाग लगाना है कि सवाल को हमको कैसे लगाना है, न्यूमेरिकल को कैसे लगाना है, ठीक है ना। यदि आप पसंद करते हैं वीडियो को तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, इसे अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। तो आइए चलते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न पे। तो दूसरा प्रश्न क्या है, इसको ध्यान से देख लीजिए। क्वेश्चन क्या था हमारा, क्वेश्चन ये था कि एक चालक है जिसकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर है, जब इसको एक कूलाम का आवेश प्रदान किया जाता है तो इस पर कितना विभव उत्पन्न होगा, यानी भी का मान हमसे पूछ रहा था। आप ऐसे सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है ना। आइए चलिए दूसरे सवाल पे चलते हैं। दूसरा सवाल दिखाई दे रहा है आप लोग को यहाँ पे। दूसरे सवाल में दिया है कि एक समांतर प्लेट संधारित्र है। देखिए हम बोले हैं कि शुरू शुरू में ही बोल दिए हैं कि संक्षिप्त रूप में हम इसको लिखे हैं ताकि ज्यादा कवर ना हो जगह। तो ध्यान से समझिए, कह रहा है कि इसका प्लेटों का क्षेत्रफल दिया है पचास सेंटीमीटर का स्क्वायर, ई का मान दिया है पचहत्तर न्यूटन प्रति कूलाम, और क्यू का मान आपसे पूछ रहा है कि क्यू का मान ज्ञात कीजिए। देखिए जब भी समांतर प्लेट की बात आती है तो समांतर प्लेट के लिए दूसरा सवाल आपका, समांतर प्लेट के लिए ई का जो मान होता है, ई is equal to होता है सिग्मा बटा में एप्सिलॉन जीरो, ठीक है ना, या एप्सिलॉन not भी कहते हैं। ये सूत्र याद रखिएगा, समांतर प्लेट संधारित्र के धारित्र वैद्युत क्षेत्र के लिए हम लोग ये सूत्र पढ़ते हैं कि ई is equal to होता है सिग्मा बटा में एप्सिलॉन जीरो। अब देखिए सिग्मा जो होता है पृष्ठ घनत्व होता है आपका, पृष्ठ घनत्व का परिभाषा आप लोग को मालूम होगा, और पृष्ठ घनत्व का सूत्र क्या होता है, तो पृष्ठ घनत्व का सूत्र होता है sigma is equal to Q और बाई ए। ध्यान से समझिए, यही चीज हम यूज, यूज करेंगे क्योंकि देखिए हमसे क्यू पूछ रहा है, ए का मान दिया है, ई का मान दिया है, तो हमको यहाँ से सिग्मा बराबर यदि हम क्यू बटा में ए यहाँ पे रखते हैं तो बताइए क्या हो जाएगा, ई is equal to हो जाएगा, सिग्मा के जगह पे लिखेंगे क्यू और ये हो जाएगा आपका ए, आई इंटू हो जाएगा एप्सिलॉन जीरो। अब क्यू का मान यदि निकाल देंगे यहाँ से, क्यू का मान निकाल देंगे तो ये हो जाएगा E into A into epsilon zero. अब देखिए ध्यान देने वाली बात क्या है, बात इसमें यह है कि ई का तो मा-, मात्रक दिया है न्यूटन प्रति कूलाम, लेकिन देखिए यहाँ क्षेत्रफल दिया है सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो सबसे पहला काम आपका यह है कि क्षेत्रफल को सेंटीमीटर स्क्वायर में जो दिया है इसको सबसे पहले आप मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक है ना। तो ये पचास सेंटीमीटर स्क्वायर है, सेंटीमीटर का स्क्वायर है तो दो बार हमको सौ से भाग देना पड़ेगा, यानी इसको ऐसे लिखना पड़ेगा सौ और गुणे हो जाएगा सौ। जब इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा पचास गुणे दस घात माइनस का चार, इसको लिख सकते हैं पांच गुणे दस घात माइनस का तीन। तो ये इतना मीटर का स्क्वायर हो जाएगा हमारा क्षेत्रफल। याद रखिएगा सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसको मीटर में कन्वर्ट किया है मीटर के स्क्वायर में, तो हम दो सौ से भाग दिए हैं क्योंकि दो सेंटीमीटर का स्क्वायर है, तो एक सेंटीमीटर का स्क्वायर वन बाई सौ, एक सेंटीमीटर के बदले में लिखेंगे वन बाई सौ और दूसरे सेंटीमीटर के बदले में लिखेंगे वन बाई सौ। इसके बाद इसको हल करेंगे तो आपका एरिया निकल जाएगा पांच गुणे दस घात माइनस तीन मीटर का स्क्वायर। अब हल कर दीजिए इसको, क्यू का मान निकालना है, ई का मान दिया है आपको पचहत्तर, ठीक है ना। ए का मान दिया है यहाँ पे पांच गुणे दस की घात माइनस का तीन। उसके बाद एप्सिलॉन जीरो का मान आपको मालूम है आठ दशमलव आठ पांच गुणे दस की घात माइनस का बारह होता है। इतना कूलाम आ जाएगा आपका आवेश का मान, ठीक है ना। अब गुणा भाग आप कराते रहिए, गुणा भाग तो करा ही सकते हैं, इतना आवेश का मान आएगा। तो ऐसे सवालों को हम बहुत ही आसान तरीके से हल कर सकते हैं। हाँ, सवाल लगाने के लिए आपको सूत्र याद होना जरूरी है, तो अब पर्याप्त लगभग समय नहीं है कि आप सूत्र याद करो, तो देखिए कि जो इंपॉर्टेंट है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उनका बस रिवीजन कीजिए। उस तरह होगा क्या, आप एक तो आपका रिवीजन होगा, दूसरा एक कॉन्फिडेंस लेवल बनता है। जो प्रीवियस ईयर पेपर है आपके, उनका अगर जो कहेंगे तो मैं पीडीएफ आपके टेलीग्राम पे डाल सकता हूँ, और उसका रिवीजन करते रहिए आप, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको लगाते रहिएगा ताकि आपको समझ में ये आए। पढ़ने के लिए तो बहुत पढ़े, लेकिन आपको समझ में ये आना चाहिए कि क्वेश्चन कैसे बनता है, ठीक है ना। ये बहुत बहादुरी वाली बात होती है। उसको चेक कीजिए कि हाँ जो पढ़े हैं वो वास्तव में यूटिलाइज हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, इस पे ध्यान दीजिए आप लोग, ठीक है ना। चलिए, ये था आपका दूसरा सवाल। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या है, अगला सवाल क्या आ रहा है कि इसका पृष्ठ घनत्व दिया है। तीसरा सवाल में देखिए पृष्ठ घनत्व दिया है, एक समांतर प्लेट संधारित्र है जिसके पृष्ठ का पृष्ठ घनत्व का मान दिया है सिग्मा का मान, और इसमें आपसे ई का मान पूछ रहा है कि बताइए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होगा। तो अभी सूत्र आपको बताया है, तीसरा में वही सूत्र लगाएंगे, ई is equal to क्या होता है, सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो। अब इसको हल करेंगे तो ई is equal to हो जाएगा, सिग्मा के जगह पे रखेंगे आप वन पॉइंट सेवन सेवन और ये जगह टेन टू पावर माइनस के इलेवन, एप्सिलॉन जीरो का मान आप लोग को मालूम है आठ दशमलव आठ पाँच और गुणे दस ही हाथ माइनस का क्या होता है, बारह होता है। हल कर दीजिए ई का मान, इसको जैसे हल करेंगे यहाँ ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा आपका एक दशमलव सात सात, जब ये ऊपर जाएगा तो हो जाएगा दस की घात माइनस ग्यारह और ये हो जाएगा दस की घात प्लस का बारह, क्योंकि माइनस वाला चिन्ह है, जब ऊपर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। नीचे बचा है आठ दशमलव आठ पाँच, इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा, देखिए दस की घात बारह है, ये ग्यारह है, माइनस का बारह में से ग्यारह घटेगा तो दस बचेगा, इसमें गुणा होगा तो ये आ जाएगा सत्रह दशमलव सात और ये हो जाएगा आपका आठ दशमलव आठ पाँच। हटा देंगे इसको, लगभग दो बार में कट जाएगा, ये आपका आ जाएगा दो न्यूटन प्रति कूलाम। याद रखिए वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है न्यूटन प्रति कूलाम, ये आपका उत्तर आ जाएगा दो न्यूटन प्रति कूलाम। इस प्रकार ऐसे सवाल को आसानी से हल कर सकते हैं, ठीक है। आते हैं एक डायग्राम वाला क्वेश्चन है जो बोर्ड परीक्षा ये दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया प्रश्न है, इसको ध्यान से समझिएगा। देखिए तो कैसे हल करेंगे इसको, आइए देखते हैं। हमारे पास फिगर है, इस फिगर को हम यहाँ बना दे रहे हैं। देखिए फिगर दिया है, यहाँ पे दो संधारित्र हैं तो ऐसे जोड़े गए हैं, तीसरा संधारित्र इस क्रम में जोड़ा गया है इनसे, उसके बाद चौथा संधारित्र ऐसे जोड़ा गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक सेल या बैटरी से जोड़ दिया गया है, ये पॉइंट माना गया है ए और बी, और इसी और ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में हमको धारिता निकालना है। इसका मान रख दीजिए, ये है आपका दो माइक्रोफैराड है, ये है आपका दो माइक्रोफैराड है, इधर है आपका पांच माइक्रोफैराडे और ये है आपका छह माइक्रोफैराडे, और कह रहा है कि ए और बी के बीच की तुल्य धारिता ज्ञात करना है। देखिए सवाल को कैसे लगाएंगे, ध्यान से समझिए। सबसे पहले दोनों सूत्र आपको मालूम होना चाहिए कि श्रेणी क्रम में तुल्य धारिता का सूत्र क्या होता है और समांतर क्रम में तुल्य धारिता का सूत्र क्या होता है। एक अगर जब प्रतिरोध का याद है तो उसका उल्टा कर देंगे तो धारिता का याद हो जाएगा। जैसे श्रेणी क्रम में इसका सूत्र होता है one by C is equal to one by C one plus one by C two plus one by C three, ऐसे चलता जाता है। समांतर क्रम में सूत्र होता है इसका C is equal to C one plus C two plus C three, ऐसे चलता जाता है। एक नियम आपको बता रहे हैं, देखिए समांतर क्रम ये किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। यहाँ देख रहे हैं ये किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी क्रम में है तो सूत्र हम इसका यूज करेंगे। और जब भी ऐसा सूत्र लगे इस हिसाब से तो याद रखिए इनका रिजल्ट दोनों के योगफल का आधा आता है। यानी देखिए अगर इसको जोड़ेंगे तो दो और दो आएगा आपका एक, यदि चार चार रहता तो आता दो, तीन तीन रहता तो आता वन पॉइंट फाइव, ठीक है ना, तो सीधे आधा आ जाएगा। तो इसको अगर जो हल करना चाहते हैं तो आप हल कर दीजिए इसको। देखो हल कैसे किया जाता है बोर्ड के पेपर में, ये इसको सी वन मान लीजिए, इसको सी टू मान लीजिए, इसको सी थ्री मान लीजिए, इसको सी फोर मान लीजिए। अब हम हल कर रहे हैं, देखिए कैसे हल किया जाता है, सूत्र आप लोग याद रखिएगा। देखिए कल हल कैसे किया जाता है, देखिए हम लिखेंगे यहाँ के, यहाँ से कि सी वन तथा सी टू यहाँ पे श्रेणी क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। सी वन तथा सी टू जब श्रेणी क्रम में होगा तो ये हो जाएगा one by C is equal to one by C one plus one by C two. इसको सी डैश मानिए क्योंकि अभी हमारा रिजल्ट नहीं है ये, ठीक है ना। तो इसको हल करेंगे तो one by C dash is equal to हो जाएगा one by two plus one by two. इसको हल करेंगे तो one by C dash is equal to हो जाएगा टू बाई टू। अब सी डैश का मान निकालेंगे तो आ जाएगा आपका पास, आपके पास आ जाएगा वन माइक्रो फैराडे। अब ये दोनों को जोड़ने के बाद हमको मिला है वन माइक्रो फैराडे। इन दोनों को जोड़ने के बाद तो दोनों को जोड़ दिए तो वन माइक्रो फैराडे इससे किस क्रम में है, समांतर में है। तो समांतर में है तो लिखेंगे यहाँ पे कि सी डैश से सी थ्री समांतर क्रम में है, समांतर क्रम में है। तो बताइए सी डबल डैश का मान कितना होगा, समांतर क्रम के लिए सिंपल जोड़ दिया जाता है ऐसे, ये हो जाएगा पूरा दोनों को जोड़ने के बाद मिला वन माइक्रोफैराडे, तो ये हो जाएगा वन माइक्रोफैराडे। और यहाँ सी थ्री का मान दिया है आपका पांच माइक्रोफैराडे, तो ये हो जाएगा पांच माइक्रोफैराडे। अब सी डबल डैश का मान निकालेंगे तो ये आ जाएगा छह माइक्रोफैराडे। देखिए हम यहाँ से क्या किए, इसको जोड़े तो एक माइक्रोफैराडे, फिर इसके साथ इसको समांतर क्रम में तो छह, एक और पांच हो जाएगा छह माइक्रोफैराडे। अब छह माइक्रोफैराडे के साथ ये वाला जो छह माइक्रोफैराडे का है वो आपका श्रेणी क्रम में है, तो श्रेणी क्रम में है तो फिर से ये सूत्र लगाएंगे और कैसे हल करेंगे, लिखेंगे सी डबल डैश तथा सी फोर श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में है, ठीक है। अब इसको हल कर दीजिए तो वन बाई लास्ट रिजल्ट अब निकालना है, तुल्य धारिता total one by C is equal to one by C double dash अब plus one by C four. अब इसको हल करेंगे तो one by C is equal to हो जाएगा one by six plus one by six, तो इसको हल कर देना है इस साइड में, one by C is equal to हो जाएगा टू बाई सिक्स, यानी सी का मान निकालेंगे, सी बराबर हो जाएगा सिक्स बाई टू, यानी आपका उत्तर आएगा तीन माइक्रो फैराडे, ठीक है ना। तो ये पूरी जो धारिता होगी तुल्य धारिता वो आएगी आपका तीन माइक्रो फैराडे, ठीक है ना। तो उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आया है प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक कीजिए। यदि आपको अच्छा लगे वीडियो तो कमेंट करके आप कह सकते हैं कि हाँ आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिएगा आप लोग का अपना channel study with rakesh sir.